Hi friends, welcome to Learn Academy. और आज हम डिस्कस करने वाले हैं Vidyasagar University post graduate admissions 2020-21 session के लिए। अगर आप डिस्टेंस एजुकेशन में करना चाहते हैं पोस्ट ग्रेजुएट की कोर्सेज जैसे कि M A, M S C, M com, तो डिफरेंट डिफरेंट कोर्सेज़ की जो ऑनलाइन एप्लीकेशन फॉर्म स्टार्ट हो चुकी है Vidyasagar University के लिए, तो आप कैसे क्या करेंगे सब कुछ इन डिटेल्स बताने वाला हूँ। वीडियो को आप एंड तक देखिएगा। अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करके जो पास में बेल आइकन है उसे ज़रूर प्रेस कर लीजिएगा। तो चलिए ज़्यादा देरी करते हुए वीडियो को आगे बढ़ा। तो गाइज़ ये है हमारे पास official notification Vidyasagar University distance education के लिए। तो आप देख सकते हैं एडमिशन नोटिफिकेशन है 2020-21 सेशन की डेट भी देख सकते हैं आप, 14 अक्टूबर 2020 की है। तो यहाँ से मैं आपको इन डिटेल्स सब कुछ बताने वाला हूँ। जैसे कि आप देख सकते हैं, directorate of distance education invite the online application form eligible candidate for admissions to the following UGC approve PG courses. जो जो कोर्सेज यहाँ पे Vidyasagar University में अवेलेबल है, यहाँ पर आपकी देखिए कोर्सेज की नेम यहाँ पर दे दी गई है, ठीक है। कोर्सेज की नेम है यहाँ पे, एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया, यहाँ पे आप फीस भी देख सकते हैं। तो मैं आपको एक एक करके मैं आपको बता दूंगा, ठीक है। तो सबसे पहले यही आप डिस्कस कर लेंगे अगर, और फिर मैं आपको आखिरी में बता दूंगा कि आप कैसे वेबसाइट पे जाके आप अप्लाई कर सकते हैं। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं गाइस, अगर आप एमए के कोर्सेज करना चाहते हैं जैसे Bengali, English, Sanskrit, history, political science, तो आपको बीए रखना होगा कैसे भी करके, चाहे आप ऑनर्स से कर रहे हो या आप जनरल से कर रहे हो, मिनिमम आपकी 300 मार्क्स रहनी चाहिए, ठीक है। अगर मैं फ़ीस की बात करूं तो यहाँ पर 4500 के आसपास यहाँ पर फ़ीस है। एम कॉम अगर आप करना चाहते हैं तो सेम यहाँ पे ऑनर्स जनरल हो आप चलेंगे, मिनिमम आपकी 300 मार्क्स होनी चाहिए। इसके साथ इनकी भी जो फीस स्ट्रक्चर्स है वो सेम है, 4500। इसके बाद अगर आप मास्टर्स ऑफ साइंस करना चाहते हैं जैसे कि फ़िज़िक्स देख सकते हैं आप, पास हो, ऑनर्स हो या मेजर हो आप कर सकते हैं। यहाँ पे आप फीस स्ट्रक्चर्स देख सकते हैं 19,750 फिज़िक्स पे अगर आप करना चाहते हैं। केमिस्ट्री में करना चाहते हैं तो 22,250 ऑनर्स जनरल मेजर कोर्सेज सभी कर सकते हैं। इसके बाद अगर आप एमएससी इन एनवायरमेंटल साइंस में करना चाहते हैं तो यहाँ पर, यहाँ पे देख सकते हैं, अगर आप बीएससी इन ज्योग्राफी इकोनॉमी अगर आप में अगर आप किए हैं तो भी आप आराम से जो है इन्वायरमेंटल साइंस पे अपना करवा सकते हैं। इसके साथ साथ अगर आप ग्रेजुएट है किसी इंजीनियरिंग फील्ड या टेक टेक्नोलॉजी में तो भी आप जो है इन्वायरमेंटल साइंस में आप कर सकते हैं। इसके साथ साथ इनकी जो फ़ीस स्ट्रक्चर्स हैं यहाँ पे आप देख सकते हैं, दो फ़ीस स्ट्रक्चर्स हैं। अगर आप नॉर्मल करवाते हैं तो बीस हज़ार तीन सौ पचास, अगर आप स्पॉन्सर्स कैंडिडेट हैं तो आपको लगभग छब्बीस हज़ार तीन सौ पचास लगने वाले हैं फ़ीस स्ट्रक्चर्स। अगर आप कंप्यूटर साइंस में मास्टर डिग्री करना चाहते हैं तो यहाँ पर आपको कम से कम ऑनर्स रहना पड़ेगा computer science, physics, math, electronics and chemistry में, या आप बी सी ए भी कर सकते हैं, bachelor of computer education application sorry. इसके साथ साथ अगर आप बीटेक भी किए हैं तो आप आसानी से कर सकते हैं मास्टर इन कंप्यूटर साइंस में। इसके साथ साथ फ़ीस स्ट्रक्चर्स यहाँ पे देख सकते हैं सत्ताईस हज़ार हैं। इसके बाद अगर आप master degree in dietetic communicative and nutrition management करना चाहते हैं तो यहाँ पे कम से कम ऑनर्स आप किस किस फील्ड में आपको होना चाहिए यहाँ पे आप देख सकते हैं। अगर आप physiology, zoology, nursing, biochemistry, chemistry, nutrition, food and nutrition, home science या आप जनरल डिग्री किए हैं, ठीक है, किसी भी बीएससी के एग्रीकल्चरल फील्ड में वोकेशनल या मेजर तो भी आप कर सकते हैं। इसके साथ साथ अगर आपके पास डॉक्टर की डिग्री है जैसे कि M M B S, B M H S, B A M H और आप बी फार्म के भी हैं तो आप कर सकते हैं। यहाँ पे लगभग फ़ीस जो है आपकी बीस हज़ार तीन सौ पचास लगने वाली है। तो गाइज़ ये थे हमारे पास कोर्स की और फीस की डिटेल्स। और अब कब तक आपकी जो Last date है वो है गाइज़ यहाँ पर आप देख सकते हैं Last date यहाँ पर कब है। यहाँ पे 8 नवंबर 2020 से पहले आपको अप्लाई कर देना है, यानी फिफ्टींथ अक्टूबर से इनकी जो एप्लीकेशन फॉर्म है वो स्टार्ट हो चुकी है और Last date जो है वो आठ नवंबर 2020, ठीक है। ज़्यादा जानकारी के लिए आप इनके वेबसाइट पे विज़िट कर सकते हैं, ठीक है। और आप कैसे पे करेंगे सब कुछ यहाँ ऑनलाइन होने के वाले हैं। अगर किसी भी प्रकार के कन्फ्यूजन हुआ तो आप कमेंट ज़रूर कर कीजिएगा, या आप कॉलेज की ये जो नंबर दिए गए हैं यहाँ पे भी आप कॉल कर सकते हैं। तो आशा करता हूँ गाइस ये नोटिफिकेशन में जो जो था आप सब कुछ समझ गए होंगे। तो चलिए मैं आपको एक बार वेबसाइट विजिट करके भी दिखा दूँ कि आप कैसे अप्लाई करेंगे। तो गाइस उसके लिए आपको Vidyasagar University की ऑफिशियल वेबसाइट में आना होगा और आप नीचे स्क्रॉल करेंगे तो यहाँ पर आप देख सकते हैं admissions to PG courses in distance education में आपको जो है क्लिक करना है। और आप जैसे ही क्लिक करते हैं तो यहाँ पर जो है सब कुछ इन डिटेल्स आ जाती हैं। तो यहाँ आपको admissions part one PG courses के लिए सेशन के लिए अप्लाई करना है इक्कीस दो हज़ार बीस इक्कीस। इसके बाद यहाँ आप नहीं आए हैं तो यहाँ सबसे पहले जो है आपको रजिस्टर करना होगा, ठीक है। इसके बाद यहाँ पे आप जो कोर्स करना चाहते हैं वो सब कुछ यहाँ पे देख लीजिएगा। यहाँ पे क्या-क्या आपको सबमिट करना है, जैसे फ़ोटोकॉपी, सिग्नेचर, आपकी वैलिड ईमेल आईडी और फ़ोन नंबर मस्ट आपकी पर्सनल दीजिएगा इस, क्योंकि कॉलेज आपको कांटेक्ट करेंगे। इसके बाद यहाँ से जो है आप जिस कोर्स के लिए करना चाहते हैं उस कोर्स को सेलेक्ट करके इसके बाद आसानी से जो है आप जो है वो फॉर्म फिल कर लीजिएगा। तो यहाँ पर आप क्राइटेरिया जो मैंने आपको वहाँ पे बता दिया, फ़ीस स्ट्रक्चर्स, इसके बाद जो है आप यहाँ पे आपको अपने मोबाइल नंबर देकर आपको सब कुछ जो है वो फॉर्म फिल करना होगा। तो यही सब कुछ अपडेट थे गाइस पोस्ट ग्रेजुएट एडमिशन्स को लेकर। तो आशा करता हूँ आप सब कुछ समझ गए होंगे। किसी भी प्रकार का कन्फ्यूजन हुआ तो आप कमेंट करके ज़रूर बताइएगा, मैं आपको हेल्प करने की ज़रूर कोशिश मैं करूँगा। तो वीडियो कैसा लगा लाइक कीजिए, अपने फ्रेंड के साथ शेयर कीजिए और मिलते हैं।